नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं अपने YouTube channel maths education पर। आज हम जो क्लास देख रहे हैं CG VYAPAM का क्वेश्चन पेपर है जो आपके विगत वर्षों से पूछे गए हैं। ये 2023 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आने वाले एग्ज़ाम जैसे hostel warden, CGPSC pre, Chhattisgarh police भर्ती, साथ ही प्रयोगशाला परिचालक के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जी, क्योंकि प्रयोगशाला परिचालक में आपका सामान्य ज्ञान यानी कि छत्तीसगढ़ का अगर आप पूछा जाए तो 40 नंबर के प्रश्न वहाँ से पूछ रहे हैं जी, और आपका प्यून भर्ती में 100 नंबर के प्रश्न चपरासी भर्ती में पूछा जाएगा। तो आपके लिए लेटेस्ट है और हर एक एग्जाम में CG VYAPAM के हर एक सिलेबस में छत्तीसगढ़ के 20 से 15 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जी। तो पहले हम छत्तीसगढ़ कवर करेंगे, उसके बाद हिंदी के क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद कंप्यूटर के क्वेश्चन करेंगे जी, ठीक है। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को लाइक करके जाना और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करना। अगर यह वीडियो में आपको क्वेश्चन अच्छे समझ में आता है तो नेक्स्ट क्लास हम लेकर जरूर आएंगे। तो पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर देखेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के 20 नंबर के प्रश्न करेंगे जी। कितने नंबर के? 20 नंबर के, क्योंकि CG VYAPAM में हमेशा यानी कि सिलेबस के अकॉर्डिंग 15 से 20 नंबर छत्तीसगढ़ से पूछे जाते हैं। तो पहले छत्तीसगढ़ कवर कर लेते हैं। तो यहाँ देखिएगा छत्तीसगढ़ के लोक कला संस्कृति में रानी पिंगला की गाथा का परंपरा का नाम है तो भरथरी, भरथरी आएगा जी, इसका आंसर सी होगा। चलिए सेकंड देखते हैं जी, राम वन गमन पर्यटन पथ के किस स्थान को मतंग ऋषि के आश्रम के नाम से जाना जाता है? आप सभी को मालूम होगा मतंग ऋषि आश्रम जो कि ये आपका शिवरीनारायण में संबंधित है। और शिवरीनारायण में कौन सा मंदिर है जी? तो शिवरीनारायण में आपका कौन सा मंदिर है जी, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, है ना। तो इसको हम विष्णु मंदिर के नाम से जाना जाता है। विष्णु मंदिर यानी कि नकटा मंदिर के नाम से यहाँ पर भी जाना जाता है जी। देखिए ये विष्णु मंदिर आएगा यहाँ पर जो प्रतिमा स्थापित है। इसके बाद है छत्तीसगढ़ राज्य में प्राप्त प्राचीन शैल चित्रों के स्थल के निम्नलिखित स्थल रायगढ़ जिले में नहीं है। तो मैं यह क्वेश्चन इसलिए आपको करा रहा हूं जी क्योंकि ऐसे आपके एग्जाम में प्रश्न देखने को मिल सकता है इस प्रकार के क्वेश्चन। मैं ये नहीं कहूँगा कि यही क्वेश्चन आएगा करके, ऐसे ही क्वेश्चन आने की संभावना जी किस टॉपिक के कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं आपको मिल जाएगा। हो सके तो आप लोग रिविजन करके जरूर जाइएगा। छत्तीसगढ़ राज्य में प्राप्त प्राचीन शैल चित्रों के स्थलों में कौन सा स्थल रायगढ़ जिले में नहीं है? तो मटनार जो है, मटनार कौन, ये कहाँ है आपका? मटनार नहीं होगा, है ना, क्योंकि इसका आंसर बसनाझर, बेनीपाट और अमर गुफा जो है तीनों कहाँ है आपका? रायगढ़ जिले में है जी, रायगढ़ में, ठीक है। तो मटनार कहाँ है आपका? बस्तर में है, ठीक है। धमतरी तहसील के जंगल सत्याग्रह में मिंदू कुम्हार को पुलिस की गोली कब लगी थी जी? तो सितंबर 1930 होगा जी।
एक मिनट ना, मैं क्वेश्चन देख के बता रहा हूँ कौन सा है इसका। तो इसका आंसर आपका सितंबर 1930 होगा जी, ये अगस्त 1930 ले लिया गया है, ये नहीं होगा, इसका आंसर डी होगा जी, ठीक है। सितंबर 1930 है जो मिंधू कुम्हार को गोली लगी थी, ये आपके CG VYAPAM के बुक में दिया गया है, हरिराम पटेल के बुक में जी। और ये आपके एक और बुक में दिया गया है, क्या नाम है उसका, ये जो हम cgpsc के लिए हम उसको तैयार करते हैं, विनोद कुमार, ये सॉरी विनय कुमार पाठक जी, ठीक है। तो विनय कुमार पाठक में यह अच्छे से डिटेल में दिया गया है जी, ठीक है। अब इस राज्य के निम्नलिखित त्यौहार पर जल दान करने की परंपरा है, तो ये आपका अक्ति होगा जी। जल, जल दान करते हैं ना तो अक्ति है। तीज त्यौहार, दशहरा, हरेली तीनों बिल्कुल अलग है जी। क्या पूछा गया जल दान करने की, तो आपका अक्ति होगा। उरांव जनजाति के सदस्य सरहुल पूजा के लिए एकत्र होते हैं जी, तो आपका साल वृक्ष में सरहुल का हमेशा। और देखिए जनजाति से क्वेश्चन बहुत सारा टॉपिक एग्जाम में पूछे जाते हैं जी, है ना। तो समय मिलता है तो हम इसके लिए हम क्लास एक और लेकर आएंगे जनजाति से, जो कि कहाँ से और कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है जी, हम आपको बिल्कुल डिटेल में बताएंगे। छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित स्थान पर डोलोमाइट का उत्पादन नहीं होता जी, तो ये आपका चांपा होगा जो डोलोमाइट का उत्पादन नहीं होता है ना। जबकि नंदनी खुंदनी, खुरसेल दुर्ग और खनखेरा बिल्हा, ये तीनों जी आपका ये आपका डोलोमाइट का उत्पादन होता है। डोलोमाइट का जो उत्पादन होता है ये आएगा जी। लेकिन यहाँ पर क्या पूछा गया, नहीं, पहले इसको टिक लगा दीजिएगा, नहीं है या है, इसको पहले टिक लगा लीजिएगा, आपको यहीं से क्वेश्चन आंसर मिल जाएगा। क्या पूछा है जी, तो छत्तीसगढ़ में क्या पूछा है, डोलोमाइट का उत्पादन नहीं होता पूछा है, चांपा में नहीं होता जी, है ना, बाकी तीनों जगह होता है। ओके, सितंबर 2023 में रायपुर में आयोजित जी ट्वेंटी रूपरेखा कार्य समूह की चौथी बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है जी, ठीक है। और ऐसे ही अगर और करंट अफेयर के वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में डाला हुआ है, या फिर हमारे प्लेलिस्ट पर जाइएगा, वहाँ पर करंट अफेयर की क्लास या वीडियो पर जाइएगा, आपको मिल जाएगी हमारी चैनल पर, है ना। तो दो से तीन वीडियो लेकर आया हूँ और दो से तीन क्लास अभी बचा है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर का, बाकी हमारा क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। तो 2023 को रायपुर में आयोजित ट्वेंटी रेखा का जो चौथी बैठक हुआ था, चांदनी रैना है जी, ठीक है। भिलाई स्थित फेरो स्केप कॉरपोरेशन लिमिटेड किस देश की कंपनी के सहयोग से स्थापित किया है जी? तो ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका होगा जी, ना कि रूस होगा, ठीक है। जो यहाँ पर देख पा रहे हैं भिलाई स्थित फेरो स्केप कॉरपोरेशन लिमिटेड किस देश के कंपनी के सहयोग से स्थापित किया है जी? तो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका होगा जी, इसका आंसर सी होगा।
छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग द्वारा महिला सुरक्षा ऐप के लिए, ये तो आप सभी को मालूम होगा, महिला सुरक्षा ऐप अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है जी। तो टोटल कितने प्रश्न किए यहाँ पर, 10 प्रश्न है ना। अब छत्तीसगढ़ी भाषा के ज्ञान से हम 10 प्रश्न करेंगे। तो झूठर्रा, ये आपको छत्तीसगढ़ी भाषा ज्ञान का मतलब है हिंदी से, है ना। तो हिंदी से क्वेश्चन 10 क्वेश्चन करेंगे जी यहाँ पर। तो झूठर्रा, झूठर्रा विशेषण शब्द का कौन सा है, गुणवाचक, झूठ क्या, झूठ बोलने की उसमें विश्लेषण है, ठीक है। 10 खिला जड़े है दरबार में पड़े है जी, जनौला का अर्थ का होथे, तब पतरी होथे, ठीक है। 10 खिला जड़े है मतलब एक पतरी होता है, उसमें छोटा छोटा इस प्रकार का रहता है, पतरी में ऐसे खिला लगाया रहता है ना, मतलब स्टेप वो टाइप के 10 खिला जड़े जी दरबार में पड़े हैं, मतलब छोटा छोटा कटिंग कटिंग रहता है, उस प्रकार पूरा कटिंग बनकर एक पतरी बनता है, ठीक है। आ, नान कुंटूरा बुलुक बुलुक के पार बांधा है जी, जनौला का मतलब होते सुई धागा, ठीक है। आ, अस्वस्थ होना के लिए छत्तीसगढ़ी में कुरिया धरना, एक आप बोला थे अस्वस्थ होना मतलब कुरिया धरना। आ, रंधनी खोली में कौन सा समास है जी, तो तत्पुरुष समास है रंधनी खोली में, है ना। तो समास से भी ये हम एक आध क्वेश्चन लेकर आबो जो आपके एग्जाम में अच्छे से बन सकत है, और ट्रिक लेके आबो जी, ठीक है। आ, नेक्स्ट वीडियो में हमन लाबो समास, ठीक है, समास को पहचानने का ट्रिक ऐसे आपको बताऊंगा जो एक ही समझ में आ जाएगा ट्रिक, और आपको याद करने की आवश्यकता नहीं होगी जी। तो मैं आपको ब्लैक बोर्ड में बताऊंगा या फिर, अ, लाइव क्लास में बताऊंगा या फिर, अ, अ, टेक्निकल इशू की प्रॉब्लम से हम क्लास नहीं ले पा रहे थे, है ना, तो वहाँ से आपको हम अच्छे से समझा देंगे, ठीक है, सामने फेस टू फेस आपको समझाएंगे, ठीक है। अ, धर के उसन्ना का मतलब होता है दंडित करना। अब कई लोग, अ, क्या क्या आंसर मार देंगे, अ, धर के उसन्ना मतलब बोला थे विनाश कर देना, है ना, ऐसा नहीं होगा। अब धर के उसन्ना मुहावरे का अर्थ है दंडित करना, ठीक है। आ, हाथ मारना मुहावरे का अर्थ का होथे भाई, तो लाभ होना, ठीक है। वीडियो आप मन ला कैसे लगा था एक बार कमेंट करके बताओ जी। और नेक्स्ट वीडियो और अपन चाहत हो तो वीडियो ला जरूर सब्सक्राइब करो और वीडियो ला लाइक जरूर कर दीजिएगा, है ना, और शेयर जरूर करना है वीडियो ला। वो ह दिन भर काम करत रहिस जी, तो दिन भर काम करे तो का है, क्रिया विशेषण है। अब दिन भर काम करत है, का करत है, क्रिया करत है, काम करे का करत है, क्रिया करत है, उही क्रिया विशेषण बोली का है। वो ह का बोले दिन भर, अब दिन भर का मतलब दिन रात तो काम करत है, तो बोला हम का करबो, क्रिया तो करबो का, क्रिया करते छे कुछ न कुछ तो करते छे रे भाई, है नी, है नी। तो लहुटना का भाववाचक संज्ञा लहुटई, है ना, तो भाववाचक संज्ञा भी अपन क्वेश्चन अच्छे से पढ़ के जाहू, है नी। हिंदी से का का टॉपिक एग्जाम में प्रश्न बनत है। एक चिड़ै ऐसा पूछी माँ दो पैसा, तो एकर मतलब होते मयूर, है ना, इसका आंसर डी होगा। इसके बाद हम सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन करत हन जी, है ना। तो सामान्य ज्ञान से बहुत सारे प्रश्न बनत है, है ना, तो बहुत सारे टॉपिक इसमें कवर हो जा रहा है, यानी कि मिक्सिंग क्लास चल रहा है। इसके बाद हम नेक्स्ट हमें कंप्यूटर की क्लास करेंगे। तो पहले हम देखते हैं यहाँ पर सामान्य ज्ञान। तो अम्लीय वर्षा के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है? तो अम्लीय वर्षा के बारे में पूछा गया है। तो पहला देखते हैं सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड और अवक्षेपण के कारण, और पीएच मान कम होना और गीले या सूखे के रूप में होना। तो कौन सा आंसर है, चलो आप लोग बताओ जी। तो एक आंसर वही दो और तीन। अब देखिए कैसे कहा थे दो और तीन ना, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो तो सामान्य ज्ञान में क्या पूछा है, अम्लीय वर्षा के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। तो नहीं है तो क्या पीएच मान पाँच से कम होता है? नहीं जी, बिल्कुल गलत है। पीएच मान कितना होता है? सात से कम होता है जी, सात से कम होगा पीएच मान, और सात से अधिक होता है उसको क्षार कहते हैं, ठीक है जी। सात से अधिक होता है उसको क्षार कहते हैं, और सात रहता है ना उसको उदासीन कहते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो आपको क्लियर होगा। तो ये तो होगा नहीं। अब गीले सूखे रूप में हो सकता है? बिल्कुल नहीं, गीले और सूखा तो होगा नहीं जी, है ना। और सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड के अवक्षेप के कारण होता है, बिल्कुल ये सही है, ठीक है। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो अर्थशास्त्र के लेखक आपका चाणक्य है, ठीक है। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? चाणक्य है। सिंधु सभ्यता के लोग कैसे थे? तो सिंधु सभ्यता के लोग कैसे थे? शाकाहारी और मांसाहारी थे जी, ठीक है। अब वित्त आयोग के बारे में हम देखेंगे कि कौन सा गलत सही कथन गलत है। तो वित्त आयोग के बारे में कथन पर विचार करते हैं जी। तो पहले वित्त आयोग का गठन 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था, बिल्कुल सही है। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह है, ये बिल्कुल गलत है। तो प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो के वाई सी है नी, तो के सी नियोगी। तो यहाँ पर देखेंगे पहले वित्त आयोग का गठन 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था, बिल्कुल सही है। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सी नहीं है जी, बिल्कुल गलत होगा। इसका आंसर कौन सा होगा? तो के सी नियोगी, के सी नियोगी जी हैं पहले, वो भी उन्नीस सौ इक्यावन का पहला में, ठीक है। तो के सी नियोगी जी है, ठीक है। वर्तमान में कौन है? तो अरविंद पनगड़िया जी है, जो आपके सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष आपका आ जाएगा एन के सिंह है, एन के सिंह है। और यहाँ पर आ जाएगा चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन सा हो जाएगा जी? तो मैं आपको क्रम वाइज बता रहा हूँ, इसको ध्यान से समझते चलिएगा जी, ठीक है। चलिए मैं आपको डिटेल से समझाते चल रहा हूँ, यहाँ पर नोट कर लीजिएगा जी। यहाँ पर वित्त आयोग के बारे में पहले देख लेते हैं। तो वित्त आयोग का गठन 280 अनुच्छेद आपका आर्टिकल नंबर। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं जी आपका उन्नीस सौ इक्यानवे के सी नियोगी। उसके बाद है चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है जी? तो चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष 2013 में, आप याद रखना 2013 में आपका आ जाएगा why we Reddy जी, ठीक है। उसी प्रकार आपका पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह है, एन के सिंह है जी। और सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? अभी आपको बताया मैं, अरविंद पनगड़िया, ठीक है। अब देखेंगे इसका कथन बी, पहला और तीसरा सही है, ठीक है। चलिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह भारत का प्रथम स्वतंत्र समर किसने कहा था? वी डी सावरकर ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम ने। किसने की थी? ए ओ ए ओ ह्यूम ने की थी, ठीक है। अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। टी शब्द से जुड़ा है गोल्फ से, है ना, टी शब्द से जुड़ा है गोल्फ, याद रखना एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। इसके बाद है सरकारी योजना के सतत विकास को बढ़ावा देने और भारत के कमजोर तटीय क्षेत्र को सुरक्षा की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है मिष्ठी, ठीक है। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने। आ, ग्रीन क्रेडिट कार्य शुरू किया गया था, किसके लिए शुरू किया गया था? सभी के लिए, जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए एक जमीनी स्तर का जन आंदोलन, अपशिष्ट प्रबंधन के लिए बेहतर पद्धति, प्रदूषण उपशमन गतिविधि, ठीक है। Green card, green credit card इसलिए शुरू किया था। गणित के क्वेश्चन करने से पहले आप देखेंगे इसका बहुत सारे सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। क्या पूछा गया गणित में कि सात क्रमिक संख्याओं का औसत बीस है, तो उन संख्याओं में बड़ी संख्या क्या होगा जी? तो बड़ी संख्या तेईस होगा। और कैसे होगा तो ध्यान से समझिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ पूरा, मतलब मिक्सिंग क्लास है जी, ठीक है। सभी क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन गणित का एक क्वेश्चन आपको बताऊंगा, उसके बाद हम कंप्यूटर के क्वेश्चन नेक्स्ट में करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर सात क्रमिक संख्याओं का औसत क्या बोला गया है? बीस। तो सात क्रमिक संख्या एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात क्रमिक संख्या हो गया जी। अब देखेंगे यहाँ पर समझते चलिएगा ना, सात क्रमिक संख्याओं का औसत बीस है, सात क्रमिक संख्या हो गया, तो ये तीन इधर का और ये तीन इधर का, यहाँ पर क्या लिखेंगे? बीच, बीस लिख देंगे। उन संख्याओं में बड़ी संख्या पूछा गया है जी, तो क्रमिक संख्या का मतलब होता है क्रम से, जैसे कि एक दो तीन, ये आपका क्रम हो गया। तो बीस के बाद आपका जाए इक्कीस बाईस तेईस, तो बड़ा संख्या पूछा गया यहाँ पर, तो आपका आंसर आ जाएगा तेईस। अगर यही छोटी संख्या पूछता तो आपका उन्नीस अठारह सत्रह, तो इसमें आंसर आ जाता सत्रह छोटी संख्या है ना। तो यहाँ पर पूछा क्या गया है? बड़ी संख्या, तो इसका आंसर तेईस आ जाएगा। आपको समझ में आया? चलिए हम नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न कौन सा अंक रखा जाएगा, है ना। तो ये वाला आप लोग बाद में देखिएगा, विपरीत फलक वाला, ठीक है। मैं आपको इस गणित का क्वेश्चन बाद में समझा दूंगा, पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं। इंग्लिश का भी छोड़ दीजिएगा, हिंदी का देख लेते हैं क्या। चलिए हिंदी का फटाफट देख लेते हैं। हिंदी नहीं है ना, प्रत्यय है हिंदी का क्वेश्चन। चलिए हिंदी का देख लेते हैं, उसके बाद हम आ, कवर करेंगे कंप्यूटर का।
शब्दों के बाद जो अक्षर या अक्षर समूह लगाए जाते हैं उसको हम प्रत्यय कहते हैं। आ, इसके बाद आपका आ जाएगा विदेशी शब्द क्या है, विदेशी शब्द है अपील, एक विदेशी शब्द है, ठीक है। शुद्ध शब्द क्या है, तो पुरुषार्थ क्या है, एक शुद्ध शब्द है, ठीक है। आ, हिंदी भाषा के ज्ञान देखेंगे, नाक कट जाना का मुहावरे का मतलब होता है प्रतिष्ठी प्रतिष्ठा नष्ट होना। पंचमा अक्षर का वर्ण होता है आपका ड़ा, ठीक है। वाचाल शब्द का प्रयोग होता है जो बहुत बोलता है, ठीक है। आ, सुरेश गीत गा रहा था, ये कौन सा भूतकाल है, तो अपूर्ण भूतकाल, ठीक है। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है, तो हरि एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है, नाम दिया गया है। जिन पदों के दो खंडों का प्रावधान हो वह अनुरुक्त और विराम का चिन्ह होता है, तो इसे हम इक्वल का दे रहे हैं, ठीक है। आ, अब ई लोक का विलोमार्थी होगा परलोक, ई लोक का परलोक। अब अंग्रेजी भाषा को छोड़िएगा, कंप्यूटर की क्लास करते हैं, चलिए ठीक है। फिर टोटल आपका क्वेश्चन हो जाएगा, तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। कंप्यूटर में देखते हैं तो U R L H T P P W में साइंटिफिक एक प्रोटोकॉल है, तो प्रोटोकॉल क्या है जी, तो यू आर एल मतलब एच एच टी पी, ठीक है। U R L H H T P same same इसको डाल देना, ये और ये यहाँ पर दिख रहा है। डाटा श्रेणी के भीतर एक विशिष्ट पंक्ति और स्तंभ को प्रतिच्छेदन से मान वापस करने के लिए किस एक्सेल फंक्शन का प्रयोग करते हैं, तो लुक अप का। जैसे देखिए डाटा श्रेणी के भीतर एक विशिष्ट पंक्ति होता है और स्तंभ होता है, उसको प्रतिच्छेदन से मान वापस करने के लिए एक लुकअप का प्रयोग किया जाता है, लुकअप फंक्शन का, ठीक है। किस कंपनी ने कंपैक्ट डिस्क यानी सीडी की स्टोरेज जो बताया गया था सोनी, और आप सीडी के बारे में पढ़ें तो सीडी की जो स्टोरेज क्षमता होती है सात सौ एम बी होता है जी। कितने एम बी, सात सौ एम बी होता है। अगर मैं आपको कवर बताते चलूँ तो यहाँ पर देखिए सीडी के बारे में बात कर लिए तो सीडी का आप नोट कर दीजिएगा सात सौ एम बी जी। और डीवीडी का पूछा जाएगा तो डीवीडी का आपका हो जाएगा four point seven G B. Blu ray disc का पूछा जाएगा तो पच्चीस जी बी। इसके बाद एच डी बी आएगा, हाई डिस्क, इसका आ जाएगा आपका सिक्स टेराबाइट, है ना। तो यहाँ तक आपको क्लियर हुआ, इसका आंसर आपका हो जाएगा सोनी, ठीक है। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मुख्य रूप से एप्पल का कंप्यूटर उपयोग किया जाता है, क्या पूछा गया, ऑपरेटिंग सिस्टम मुख्य रूप से एप्पल कंप्यूटर पर उपयोग करते हैं, मुख्य रूप से एप्पल कंप्यूटर पर उपयोग करते हैं तो मैक ओएस, एम सी ओ एस, ठीक है। देखिएगा कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मुख्य रूप से एप्पल कंप्यूटर पर उपयोग किया जाता है। अब डायरेक्ट बोल रहा है एप्पल कंप्यूटर के लिए तो मैक ओएस डालना, ठीक है। अगर यहीं पर ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम पूछता तो आपका एंड्रॉयड हो जाता, लिनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। एंड्रॉयड हो गया, लिनक्स हो गया, एक और चीज़ है operating open source operating system है, नाम याद नहीं आ रहा है मेरे को, ठीक है। जैसे याद आ जाएगा आपको कहीं कहीं बीच में बता दूंगा।
उबंटू, फेडोरा और डेबियन निम्न आधारित सिस्टम के उदाहरण है, तो लिनक्स। अभी अब याद आ गया मुझे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है लिनक्स, उबंटू, उबंटू है ना ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम। एक मिनट ना, थोड़ा सा यहाँ पर देखिएगा, ऑपरेटिंग ओपन सोर्स अब पूछा जाएगा, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम पूछा जाएगा तो आपको एंड्रॉयड, लिनक्स और एक और चीज़ है आपका उबंटू, है ना, ये आपका याद आ गया मुझे। स्लाइड शो मास्टर प्रेजेंटेशन करने के लिए व्यक्तिगत स्लाइड को ट्रांजिशन लागू करना। आ, इसके बाद है नियमित एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का अपडेट का उद्देश्य क्या है? वे सुनिश्चित करते हैं कि एंटीवायरस नवीनतम खतरे पर पता लगा सकते हैं। कौन सा क्षेत्र है जो आमतौर पर दक्षता और उत्पादकता बढ़ाने के लिए कंप्यूटर नियंत्रित रोबोट का उपयोग करता है? तो उत्पादन, ठीक है। और लेजर प्रिंटर किससे संबंधित? लेजर प्रिंटर कागज पे चित्र पर पाठ बनाने के लिए किस प्रकार सामग्री का उपयोग करते हैं? टोनर का, ठीक है। इस प्रकार टोनर रहता है, उसको लेजर प्रिंटर में वो चित्र बनाने के लिए या पाठ करने के लिए किया जाता है टोनर। और लेजर प्रिंटर किससे संबंधित है? पेज प्रिंटर से, है ना। तो कंप्यूटर की क्लास भी हम पूरा कर लेकर आएंगे, अगर आप हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए काफ़ी बेस्ट होगा, ठीक है। कंप्यूटर का कौन सा भाग सभी आंतरिक घटकों को जोड़ने और उनके दूसरे के संचार करने के लिए आता है? तो मदरबोर्ड एक ऐसा चीज़ है जो मतलब कंप्यूटर के इसके बिना कार्य नहीं चलता, ठीक है। ईमेल शब्दावली में बीसीसी का मतलब होता है blind carbon copy, B C C blind carbon copy, ठीक है। मल्टीमीडिया का संलेखन उपकरण का उद्देश्य है मल्टीमीडिया सामग्री बनाने के लिए। अब यहाँ पर देखेंगे अल्टाविस्टा का नाम किससे प्रेरित होता है? तो एक इतालवी वाक्यांश जिसका अर्थ है उच्च दृश्य, ठीक है। आ, इसके बाद है कि मुद्रण में प्रत्येक अक्षर को स्याही लगे रिबन पर पिन या हथौड़े से मारकर, अब देखिए क्या बोल रहा है, पिन या हथौड़े से मारकर कागज मुद्रित किया जाता है, तो इम्पैक्ट प्रिंटर, ठीक है। और देखिए प्रिंटर से भी बहुत सारे क्वेश्चन कर बनते हैं, तो प्रिंटर के क्वेश्चन हम हमारे डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दे दिए हैं, जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं, कंप्यूटर के पूरा क्लासेस आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका इम्पैक्ट प्रिंटर है और कंप्यूटर के जितने भी क्वेश्चन है सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, CG VYAPAM PSC जो भी एग्जाम की तैयारी करें, खासतौर पर हॉस्टल वार्डन, ठीक है, जहाँ पर आपका सहकारिता विभाग या अपेक्स बैंक भर्ती लिखा होगा उसमें भी आपका काम आएगा, लेकिन उसका जो क्वेश्चन है हॉस्टल वार्डन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वो वीडियो आप पूरा कंप्यूटर का एक बार सीरीज वाइज देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन के नीचे लाइन से जमा हुआ है, ठीक है। तो वर्तनी इसके लिए एफ सेवन है, है ना, और ये, ये आपका स्लाइड शो के लिए है, तो आप फंक्शन से भी क्वेश्चन अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो टोटल हमने सौ क्वेश्चन देख लिए हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, और ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो।